नमस्कार दोस्तों, khortha class में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे उदभासल कर्ण का दूसरा वीडियो भाग दृश्य तीसरा से आगे। ठीक है, पहले भाग में हम लोगों ने इस नाटक का आधार पढ़ा, इसके बारे में बेसिक जानकारी प्राप्त की और दो दृश्य पढ़े, भाग दृश्य एक और दृश्य दो। इसमें हम लोग दृश्य तीन से आगे पढ़ेंगे। देखते हैं कितना दृश्य तक हम लोग पढ़ सकते हैं। हम लोग शुरू करते हैं आज का वीडियो। ये तीसरा दृश्य है। इसमें खास बात है तीन चीज़ों को लेकर है। शिकार में द्रोण और अर्जुन जाते हैं और साथ में एक कुत्ता भी जाता है, जिसके बीच में ये कहानी है। ठीक है, द्रोण, अर्जुन देख तो कुकुरटा कंदे गेल। कुकुर मतलब कुत्ता होता है। ठीक है, अर्जुन को बोलते हैं, अर्जुन देखो तो वो कुत्ता किधर गया और चुप भेलक का है, एखनी तो भूखा हल है। कि देखो तो कुत्ता कहाँ गया, किधर गया, है ना। कंधे मतलब किधर गया और चुप काहे हो गया, अभी तो भूख रहा था, अभी तो भूख रहा था, चुप काहे हो गया। तभी अर्जुन आता है और बोलता है प्रणाम करके जा है और तुरंत घूर आए आए के कहा है। अर्जुन अर्जुन जो है गुरुदेव को प्रणाम करके जाते हैं और तुरंत वापस आके कहते हैं, प्रणाम गुरुदेव, कुकुरटा के मुंह बाण से एगो युवक बंद कर दिल है। बोले एक जो युवक है वो कुत्ता का मुंह जो है बाण से, तीर से बंद कर दिया है, किंतु कुकुरटा कुछ नहीं भेल है, लेकिन कुत्ता को कुछ नहीं हुआ है। ठीक है, वो जो युवक है वो एकलव्य है। हम बता दे रहे आपको, वो युवक एकलव्य है जो इस कुत्ते के भौंकने से परेशान था और इसको चुप कराने के लिए एक तीर छोड़ता है, एक बाण छोड़ता है, जो जाके कुत्ते के मुंह में घुस जाता है, लेकिन इस तरह से घुसता है कि कुत्ते को जरा भी चोट नहीं आती है। ठीक है, कुत्ते को जरा भी चोट नहीं आती है। तो द्रोण सोचता है, मने मने सोचता है, अति बड़ा वीर, इतना बड़ा वीर है, ओह अर्जुनक रास्ते कते बाधा, अर्जुन के रास्ता में कितना बाधा है, कितना रुकावट है। सही दिन वो बालक के भगैले कि आज ई आए टपकल, कि उस दिन तो उसको भगाए थे कर्ण को और आज ये नया आ गया। कितनों को तंग करेंगे, कितनों को परेशान करेगा। अर्जुन देखे तक के उसकी तरफ देख, अर्जुन की तरफ देखकर, अच्छा चल देखी कहाँ है वो, ठीक है चलो देखते हैं कहाँ है वो, कौन है वो। अर्जुन थोड़ी दूर जाते, कुछ दूर जाके देखो, देखा गुरुदेव, वो गाछ तेरे एगो जुआन हाथे तीर धसले खड़ा है। देखिए गुरुदेव, वो देखिए पेड़ के नीचे एक जो जवान लड़का है वो पेड़ के नीचे धनुष और बाण लेके खड़ा है। अर्जुन के देखवा है, अर्जुन द्रोण को देखवा है, अर्जुन जो है द्रोण को दिखाते हैं कि वहां पर देख खड़ा है। द्रोण, अच्छा चल ओकर पास, दियो जाहत, युवक को आगू बढ़े है। द्रोण बोलते हैं गुरु द्रोणाचार्य कि ठीक है चलो उसके पास देखते हैं कौन है, चलो।
दोनों जाते हैं और साथ में युवक भी वहाँ से इन लोगों की ओर आता है। तो है क्या बालक, तुम कौन है बालक? की साहस है करु वंश राजगुरु द्रोणाचार्य के कुकुर के ऊपर बाण प्रहार कर ले, तो एते साहस, एते हिम्मत, तुम कौन है बालक और तुमको कहाँ से साहस मिला कि कुरुवंश के राजगुरु द्रोणाचार्य के कुत्ता के ऊपर तुम बाण से प्रहार किया, और तुमको इतना साहस कहाँ से मिला, तुमको इतना हिम्मत कहाँ से आ गया? एकलव्य गौड़ा गिरते हैं, एकलव्य पैर में गिरता है गुरुदेव का। क्षमा करिया गुरुदेव, माफ कीजिएगा गुरुदेव, बेधान पुत हम, बेधान पुत एकलव्य हमर नाम, कि हमारा नाम एकलव्य है। एक दिन तोहर ठिन शीश बने गेल हली, एक दिन आपके पास हम शिष्य बनने के लिए गए थे, शिष्य बनने गए थे, किंतु तो तैयार ना भेला, लेकिन आप जो है तैयार नहीं हुए, हमको सिखाने के लिए रेडी नहीं हुए। तखन हम तोहर मूरत बनेली और ओकरे अपन गुरु मान के सीखे लगली। तब हम आपका मूर्ति बनाए, तब हम आपका मूर्ति बनाए और उसी को अपना गुरु मानकर हम सीखने लगे, शिक्षा प्राप्त करने लगे। तोहर कृपे आज हम धनुष बिंधे पूर्लो, माने पूर्ण हुए, ठीक है। धनुष जो चलाना, बाण चलाना हम उसमें आज कंप्लीट हुए आप ही के आशीर्वाद से। हम आपके पास गए थे, आपने मुझे शिक्षा शिष्य नहीं बनाया तो मैं आपके मूर्ति बनाया और उन्हीं मूर्ति से मैं शिक्षा ग्रहण किया और साथ ही आज अपना धनुर्विद्या कंप्लीट किया। द्रोण पूर्ण, अच्छा तो तोर परीक्षा लिए हते, मार तो सामने आँखें ठोटले। बोल रहा है, द्रोण बोलते हैं पूर्ण हो गया, अच्छा ठीक है, तो तुम्हारा परीक्षा लेना होगा। वो सामने जो चिड़िया आ रही है उसके आंख में तीर मारो तो, उसके आंख में तीर मारो तो। एकलव्य बाण चिड़िया को मार देता है। एकलव्य जो है उस चिड़िया के बाण, बाण चिड़िया के आंख में बाण मार देता है। द्रोण अचरज करके आश्चर्य से, अते सीध निशान एकर आगू तो अर्जुन, अर्जुन कुशल ना बेस बेटा सिखोल ही। बोलता है इतना सीधा निशान, इतना सही निशान, इसके आगे तो अर्जुन कुशल नहीं है, अर्जुन तो फेल हो जाएगा, है ना, जिसको हम सिखाए हैं, चलल है वीर बनल है, अर्जुन तो इतना तेज नहीं है, वीर बनने चला है। प्रकटे सच तो तो पूर्ण, सामने बोलता है, मन में सोचा ये, सामने बोलता है हाँ सही में तुम तो पूर्ण हो गया, तुम तो, तुमने तो पूरी शिक्षा ग्रहण कर ली, किंतु तुम्हें गुरु दक्षिणा न्याय दल है एकलव्य, एक गुरु, गुरु करनिक से मुक्ति पावे हो तो, गुरु ऋण से। आ, तुम जो है गुरु दक्षिणा नहीं दिया है, तुम्हारा शिक्षा पूर्ण हो गया, तुम परीक्षा में पास हो गया, लेकिन तुम गुरु दक्षिणा नहीं दिया है और तुमको गुरु का ऋण से मुक्ति पाना होगा, गुरु का दक्षिणा देना होगा। एकलव्य बीचे टोक क्या कि हमर ऋण है गुरुदेव जो तोहरा दे दो, कि हमारा क्या ऋण है गुरुदेव जो आपको देंगे हम, क्या ऋण है हमारा। द्रोण, हमरा धनक भूख ना है एकलव्य, कि हमको धन का भूख नहीं है, धन दौलत हमको नहीं चाहिए। धन लेके की करब, धन लेके हम क्या करेंगे। और तो एक गरीब गरीबे गिदर धन कहाँ से आनबे, और तुम भी तो गरीब है, गरीब का बच्चा है, तुम धन कहाँ से लाएगा। बेकार तोरा धन कष्टों ना देबो, ठीक है, बेकार में तुमको धन का कष्ट नहीं देंगे, जो तुम्हारे पास नहीं है वो हम नहीं मांगेंगे। तनी सोच के, थोड़ा सोच के बोलता है, हाँ सच्चे हमर पर भक्ति हो तो अपन दहिना अंगूठा दे दे। देखिए कितना बड़ा गेम कर गया यहाँ पे गुरुदेव द्रोणाचार्य, कि अगर मेरे ऊपर भक्ति है तो अपना हाथ का दहिना अंगूठा दे दो। अब बताइए, धनुष चलाना है, बाण चलाना है और अंगूठा ही नहीं है तो आप धनुष कैसे चलाएंगे, चला पाएंगे? नहीं पाएंगे। हाँ अंगूठा सुधे आर की हो तौर से लेबो, ठीक है खाली अंगूठा दे दो और कुछ तुमको नहीं देना, और तुम्हारा है ही क्या। तो एकलव्य जो है खच कर अंगूठा काट के दे दे है, तुरंत एकलव्य अपना अंगूठा काटता है और दे देता है, सोचता भी नहीं है कि इसका असर क्या होगा।
तो उसको
गुरु, गुरु ने कहा है, गुरु ने कहा है इसीलिए वो दे दिया, ठीक है। आगे द्रोण, तोर जय हो बालक, तुम्हारा जय हो बालक, कह के द्रोण प्रस्थान कर रहे हैं। ये बोल के द्रोण वहां से प्रस्थान करता है। भैया अपना तो बोलो सीधा कर लिया, वो दो को निपटा दिया, एक को कर्ण को भगा दिया और एकलव्य को जो वीर था उसको भी अपाहिज कर दिया, अंगूठा काट दिया। अब यहाँ एकलव्य क्या कहता है वो सुनिए। एकलव्य, ओह सीधा साधा लोकक दुनिया नाई, हियाँ तो गुड़ेक संग जहर दिल जा है। कि सीधा साधा दुनिया का नहीं है, सीधा साधा आदमी का दुनिया नहीं है, यहाँ पर गुड़ के साथ मिलाकर जहर दिया जाता है। अंगूठा मांग, मांगते द्रोण ऐसन वीर के तनिको संकोच ना भेलन, कि अंगूठा मांग, मांगते समय जब मैंने अंगूठा मांग लिए तो द्रोण जैसा वीर को थोड़ा भी संकोच नहीं हुआ, थोड़ा भी सोचे नहीं वो। बड़ों सब की ऐसने निठुर निर्मम, जो बड़े होते हैं वो क्या ऐसे ही निष्ठुर होते हैं, ऐसे ही कठोर होते हैं, ऐसे ही निर्मम होते हैं, निर्दयी होते हैं। अपन सेवार्थक आगू नीति ज्ञान शास्त्र पुराण सब भूल जाहत, मतलब अपने स्वार्थ के आगे, है ना, अपने स्वार्थ के आगे नीति ज्ञान शास्त्र पुराण सब भूल जाते हैं। क्रूर बन के कोनो कानो पाप करत, मतलब क्रूर बनकर दुष्ट बनकर अपना स्वार्थ पूरा करने के लिए कोई भी पाप करने के लिए तैयार हो जाते हैं। लोक लाज वो सब खातिर ना है कि संसार में उनके लिए कुछ लोक लाज नहीं है, समाज में उनको कोई कुछ बोलेगा नहीं, वो सब खातिर न्याय अन्याय ना है। उन लोगों के लिए ना न्याय है ना अन्याय है, राजकुल का है भैया, जो बोल दिया वो पत्थर का लकीर, मानो तो मानो नहीं तो भागो यहाँ से। ओह अंगूठा दे के बेकार हो गया, अंगूठा दे के हम बेकार हो गए। अब पुरुष के खाली ताकत भेले ना होवे, ताकत सही चाहिए बुद्धि, चाहे युक्ति और आगू पाछू ज्ञान। कि पुरुष होने, पुरुष को सिर्फ ताकत होने से नहीं होता है, ताकत के साथ चाहिए बुद्धि, बुद्धि चाहिए, युक्ति चाहिए और आगे पीछे का ज्ञान होना चाहिए, दूरदृष्टि होना चाहिए, जो दूर तक देख सके, ऐसी बातें होना चाहिए, तब वो पुरुष बन सकता है। कहाँ से बेटा ये कहाँ से? और इस तरह यहाँ पर तीसरा दृश्य खत्म होता है। हम लोग चलते हैं चौथे दृश्य की ओर। ये रहा चौथा दृश्य, इसमें क्या होता है देखते हैं। चौथा दृश्य डुगडुगी वाला। देखे हैं डुगडुगी आप लोग कैसे होता है, और जो बजता है ना डम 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 बजता है, जो शिव जी के हाथ में रहता है, देखिएगा। डुगडुगी बजा गया, सुना भाई सब, कायल राज मैदान सजवल पंडाले पांडव और कौरव कुमार सबक धनुक विद्या खेल होत। डुगडुगी बजा गया कि सब कोई सुनिए, सब कोई सुनिए, कल राज्य मैदान में, राज्य का जो मैदान है वहाँ पर सजाया हुआ पंडा पंडाल में, ठीक है, कौरव और पांडव कुमार के बीच, राजकुमार हैं उनके बीच धनुष धनुष विद्या का खेल होगा, धनुष जो सीखे हैं वो खेल होगा। अभी क्या होता है, अगला दृश्य आता है राज्यसभा में, ठीक है। यहाँ कौन कौन मौजूद हैं? भीष्म हैं, धृतराष्ट्र हैं, द्रोण हैं, कृपा हैं, कर्ण हैं, कृपाचार्य, द्रोणाचार्य, कृपाचार्य, कर्ण, दुर्योधन, दुशासन आदि हैं, ये सारे यहाँ प्रेजेंट हैं। कृपाचार्य, तो के वीर, तुम कौन हो वीर? तो अर्जुन संगे खेले की इच्छा रखे हैं, यदि तुम अपन परिचय दे, कौन राजवंश तेज तो के तोर माता पिता, इलची संगे तो अर्जुन खेले नहीं पारे, वो पांडव वंश गौरव। कहता है कि तुम कौन हो वीर, बताओ, तुम अर्जुन के साथ आ, खेलने का इच्छा रखते हो या कंपटीशन जो है उसको करने की इच्छा रखते हो, तुम अपना परिचय दो, तुम किस राजवंश के हो, कौन तुम्हारे माता पिता हैं, तब तो तुम खेल पाओगे, अन्यथा अर्जुन के साथ खेलने नहीं पाओगे, नहीं तुम कंपटीशन नहीं कर सकते हो, क्योंकि वो पांडव वंश का गौरव है, पांडव वंश का वो गौरव है। तो यहाँ कर्ण आता है, ठीक है, कौन आता है? कर्ण। जात, ओह जात, हमर ठिन जात पात कहाँ, हमार भुजा के बल हमर जात। तो जाति किस जाति के हैं? मेरे पास वो सब नहीं है, मेरे पास जाति उति की बात नहीं है, मेरे पास शरीर का ताकत है, भुजा का ताकत है, बाह का ताकत है। हमर धनुक हमर जात, हमर तलवार हमर जात, मेरा धनुष ही मेरा जाति है, मेरा तलवार ही मेरा जाति है। पूछे हो तो हमार भुजा से पूछ, धनुष से पूछ, तलवार से पूछ, और ऊंचा कुलक मोहर लगाए के चलनिहार सबक यदि जातिक अहंकार हो तो कहा कृपाचार्य अर्जुनक बाप के, अर्जुनक बाप के वीरक वीरता टाय ओकर श्रेष्ठ परिचय दे।
कहता है कि जाति अगर पूछना है जाति तो मेरे धनुष से पूछिए, मेरे भुजाओं से पूछिए, मेरे तलवार से पूछिए। और ऊंचा कुल का मोहर लगाकर यदि कोई अहंकार दिखाता है कि हम ऊंचे जाति के हैं, हम बहुत बड़ा हैं, तो कृपाचार्य को पूछिए कि अर्जुन के पिताजी का नाम क्या है, अर्जुन के बाप क्या। वीर वीरता का श्रेष्ठ परिचय दे। वीर का जो वीरता है, वीर का जो वीरता है वही उसका श्रेष्ठ परिचय है, सबसे बढ़िया परिचय है। अगर वीर है वो, वही उसका परिचय है। ओह, साधारण बातें एते क्रोध ठीक नहीं कर्ण। कृपाचार्य बोलते हैं कि साधारण से बात पे इतना क्रोध ठीक नहीं है कर्ण। यदि तोहरा अर्जुन के संगे रण कौशल देखवे हो तो पहले राजा बने हो तो। कि अगर आपको अर्जुन के साथ रण कौशल दिखाना है, खेल दिखाना है, कंपटीशन करना है, धनुष विद्या में कौन तेज है ये बताना है, तो सबसे पहले तुमको राजा बनना होगा। हो कौन हो राज? हके राजा तो लड़, अर्जुन है तैयार है। कि अगर कोई राजा है, तुम क्या तुम राजा हो, अगर राजा हो तो लड़ो, अर्जुन तैयार है। अर्जुन तैयार है, ऐसा ऐसा नहीं तैयार ऐसा बात नहीं है, लेकिन वो लड़ेगा सिर्फ राजा से, किसी और से नहीं। दुर्योधन दिखता है वहाँ पे प्रेजेंट रहता है। ये कि हमारे सामने वीर का अपमान, ये क्या मेरे सामने वीर का अपमान हो रहा है? कुरु सभाएं वीर का अपमान, ऊ वीर का अपमान जकर मुंह से ऐसा तेज फुट फूटल है जय तेजक आगो मलिन पड़ जाए पड़ गया राजपूत सब। कि अरे मेरे सामने वीर का अपमान हो रहा है, ये बोलता है दुर्योधन कि मेरे सामने वीर का अपमान हो रहा है, और कुरु के सभा में, कुरु के सभा में, मन कौरवों के सभा में वीर का अपमान, ऐसा नहीं, और वो भी ऐसा वीर को जिसके मुंह से तेज है, मुंह में तेज है, चेहरे में तेज है, और जिसके सामने सारा राजपूत जो है वो मलिन हो गया है, धूमिल हो गया है। चूर भय गया सबे झूठा गुमाने किला, गुमान का किला जो है वो चूर हो जाता है झूठ का। कर्ण कोनो जाति किंतु कर्ण वीर, कर्ण प्रतापी, कर्ण किसी भी जात का हो लेकिन कर्ण वीर है, कर्ण प्रतापी है। आर यदि राजा नाय भेलो उ खेले के अधिकारी नाय, तो हम कर्ण के अंग देश के राज सिंहासन राजा के पदे प्रतिष्ठित करही। कि अगर ऐसा बात है कि राजा होने वाला ही खेलेगा, ठीक है, तो हम उसको अंग देश का राज, राज सिंहासन देते हैं, राज सिंहासन में राजा का पद उसको प्रतिष्ठित करते हैं, राजा के पद पर प्रतिष्ठित करते हैं, अंग देश का उसको राजा बनाते हैं। ये बोलकर अर्जुन अपना मुकुट कर्ण को दे देता है, है ना। आर दुर्योधन अपन मुकुट कर्ण के पिंधाई दे है, मतलब दुर्योधन जो है अपना मुकुट को कर्ण को पहना देता है, उसको अंग देश का राजा बना देता है। कर्ण धन्य महाराज, तो है धन्य, हम तोहर ऋणी चिर ऋणी, हम तोहर ई ऋण कोनो जन्म नहीं भूलब, जहाँ तोहर देही घाम गिरतो हुए हमर लहू बहतो, इटा हमर प्रतिज्ञा। तो कर्ण जो है अर्जुन को बोलता है आप महान हैं, हम आपका ऋणी हो गए हैं, चिरकाल तक ऋणी हो गए हैं। जहाँ आपका आपका ऋण हम कभी चुकाने नहीं सकेंगे। जहाँ कहीं आपका पसीना गिरेगा वहाँ मेरा लहू बहेगा, खून बहेगा। ये मैं प्रतिज्ञा लेता हूँ कि आपका पसीना बहने के पहले मेरा खून बहेगा। भीम, राजा भेले की होतो, सारथी के बेटा भैक राजा पाट चलवत, कि राजा होने से क्या होगा, सारथी का बेटा होकर राजपाट चलाएगा तुम। दुर्योधन, भीम तोय काहे बकबक कर, कर ले जाए, बड़ा कुले जन्म लेके बड़का तमगा ले लल है, आपनटा नहीं देखे हैं, खाली द्वेष और जलने भरल हो तोर मने आपनटा दिशा हो। भीम को बोलता है दुर्योधन कि भीम तुम क्या कर रहा है बकबक, बड़ा कुल में जन्म ले लिया है उसी का मुहर लगा लिया है, तुम बड़ा जात का हो गया, अपना देखता नहीं है कि मन में कितना द्वेष है, कितना जलन भरा हुआ है तुम्हारे मन में, अपना वाला याद नहीं है, मैंने आपनटा दिशा ना हो, मतलब अपना वाला याद नहीं है, दिशा मतलब याद होता है, ठीक है, दिशा मतलब याद होता है, अपना याद नहीं है तुमको। कृपाचार्य, ओह तोहनी तो बेकार झगड़ा बढ़ा रहा है, तोहनी एको कटी संकोच ना लागो हो, चल अब सांझ भय चलल है। क्या तुम लोग बेकार झगड़ा लड़ रहा है, तो तुम लोग को जरा भी संकोच नहीं लग रहा है कि हम लोग बैठे हैं तुम लड़ रहा है, चलो अब शाम हो गया, अब कल देखते हैं, ठीक है। ये कहकर कृपाचार्य वहाँ से चल जाते हैं। ये सभा इसी ये दृश्य यहाँ पे समाप्त हो जाता है। अगला दृश्य है पांचवा दृश्य, देखते हैं उसमें क्या है। ये रहा पंचम दृश्य, इसमें सोनी और मीरा है, ठीक है, दो महिलाएं हैं, दोनों आपस में बात करती हैं। क्या करती हैं? परशु, सोनी बोलती है, परशुराम जी के आश्रम में आजकल एगते नतून एगो नतून शीश आयल है, की सुंदर गौरनार। बोलती है परशुराम के आश्रम में आजकल एक नया शिष्य आया है, एक नया शिष्य आया है, वो कितना सुंदर है, कितना गोरा है, है ना, गोरा मतलब गोरा, गोरा चिट्ठा। मीरा, तो जी ललको है न की, बोलती तो जी लल, जी ललचा रहा है क्या, सुंदर देख के तुम्हारा जी ललचा रहा है क्या। सोनी, जी ललकले की होतो बहिन, हमनी छोट कुलक बेटी नीच अधम ऊ सब ऊंच कुलक राजकुमार, हमनी के छूले नहाए। मतलब जी ललचाने से क्या होगा बहन, हम लोग छोटी कुल के हैं, हम लोग तो छोटे कुल के बेटी हैं, नीच हैं, अधर्म हैं, आ, वो, वो सब जो हैं और वो सब ऊंचे कुल का राजकुमार है, हम लोग को छुएगा ना तो भी नहाना पड़ेगा उन लोगों को। मीरा, दही कोनो ठिन लिखल है, दही कोनो ठिन लिखल है कि सोनी के चेहरे मोहरे कोनो ठिन फर्क है कि, मतलब देही मतलब शरीर में, शरीर में कहीं लिखा हुआ है क्या, या सोनी के चेहरे चेहरा मोहरा में कोई फर्क है क्या कि अ, कौन ऊंचा कुल का कौन नीचे कुल का है, कि ऊंच कुलक बेटी दही सुबह सुधे गुलाब फूल और सुंदर सुदक बेटी दही फूटे फूटे की चीज़ें लोहरान गंध, मतलब ऊंचे कुल का बेटी के देही में, शरीर में क्या खाए गुलाब का फूल फूटता है, गुलाब का गंध आता है, और सूद का बेटी का शरीर से क्या सिर्फ लोहरान गंध आता है, मतलब लोहा का गंध आता है, या फिर <clears throat> ऐसा गंध होता है जो कि बहुत खराब लगता है सुनने में, लोहरान लोहा लोहा गंध करता है, ऐसा होता है क्या? सोनी कहलें की हो तो बहन, कहने से क्या होगा बहन, दुनिया ऐसने माने है, दुनिया जो है ऐसा ही मानता है। मीरा गढ़े जावक जावक ई दुनिया, माने गढ़ा गड्ढा में जाए ई दुनिया, ऐसा दुनिया गड्ढे में जाए। हमनिक देही जुआनी रहूक, हम लोग का शरीर में जवानी रहे। बड़का बड़का पंडित के, कुलमान के, गुणमान के, धनवान के, विद्वान के घोड़ा गिरवे पारी। अगर हम लोग जवान रहेंगे तो अच्छे अच्छे कुलवान को, धनवान को, गुणवान को अपने कदमों में गिरा सकते हैं। बिट्टू पीछे। सोनी ऐसन आश्चर्य होकर, अच्छा ऐसा बात है, ऐसा कर सकते हैं हम लोग, आश्चर्य से बोलती है मीरा। हाँ ऐसन, हाँ ऐसा। सुनल है कुरुवंश के राजा शांतु शांतनु शांतनु का नाम, नाम सुनी है कुरुवंश के शासक शांतनु का नाम? जखन शांतनु सत्यवती के देखल जात कुल धर्म शर्म सब भूल गेला। ये जखन जब जो शांतनु है सत्यवती को देखता है तो वो जाति कुल धर्म शर्म सब भूल जाता है। सोनी बोलती है सत्यवती ककर बेटी हल बहन, सत्यवती किस किसकी बेटी थी बहन, किसकी बेटी थी? मीरा एगो धीवरेक, एगो धीवरेक, एक धीवर की बेटी थी। सोनी एगो धीवरेक, जब आँख मीरा दिखे देखे है, आश्चर्य से उसकी ओर देखती है। कैटक के भौड़ी, कैट, कैट क्या होता है? जो मछली पकड़ता है, ठीक है, तालाब में नदी में जाल लेके जाता है और मछली पकड़ता है ना वो, मतलब ये भी आपके जैसा <laughs> मेरे जैसा ये भी धीवर को समझ नहीं पाई थी, इसीलिए पूछी धीवर मतलब क्या होता है, आश्चर्य से पूछी वो, मतलब मीरा बोलती है कैट, ठीक है, कैट का बेटी जो मछली पकड़ता है या नाव चलाता है, उस उसकी उसकी बेटी है वो, है ना। भौड़ी, भौड़ी एक तरह का गाली है, लड़की लोग अपन गाली देती है ना, उससे कई गाली है ये। सोनी अच्छा तब ठीक है, दे ठीक है ठीक है, उसके बाद क्या हुआ? जब वो देखे शांतनु उसको देखे सत्यवती को, फिर क्या हुआ? मीरा आर की एतबतिक बाप बिहा नहीं दिए खोजे, सत्यवती यहाँ होगा, सत्यवती के बाप बिहा दिए नहीं खोजे, कते क्रिया कसम कते करार तब बिहा भेल। सत्यवती का बाप जो है वो शादी नहीं देना चाह रहा था, लेकिन कितना तरह का क्रिया कसम सब हुआ, आ, इसके बाद तब जाकर शादी हुआ। आर शर्मिष्ठा नाम सुनल है, शर्मिष्ठा का नाम सुनी है? आर ओकरे से बेसी आँखी देखे खोजे तो नुको एहठिन, ठीक है, शर्मिष्ठा का नाम सुनी है और इससे भी ज़्यादा सुनना चाहती है ना, देखना चाहती है ना, तो यहीं तुम छुप जाओ और देखो तुम क्या करते हैं, ठीक है, तुम छुप जाओ यहाँ पे और देखो क्या करते हैं हम। बिट्टू इधर आइए।
आप किनारे में क्यों? सोनी सोनी वहाँ पे छुप जाती है। जब बोलती है ना ऐसा तो सोनी वहाँ पे छुप जाती है। सोनी छुपती है? कौन छुपती है? ये बात मीरा बोल रही है। हाँ, सोनी छुप जाती है। तभी जो है यहाँ मीरा होगा, ठीक है। मीरा, मीरी मीरा सीटी बजाती है, सीटी बजाही, एगो सुंदर तरुण आवे है, एक सुंदर लड़का वहाँ पे आता है, ठीक है, एक सुंदर लड़का आता है। तरुण, आज असमय की हुकुम, कि आज इस समय में क्या हुक्म आपका है, क्या आ गया है, ठीक है। मीरा बोलती है, हुकुम तुकुम कुछ नहीं, आज तो अपन हाथे चोटी गाँथ दे, गोड़ रंग दे। मतलब हुकुम हुकुम कुछ नहीं, आज तुम अपने हाथ से मेरा बाल का चोटी बना दो, चोटी बना दो और पैर पैर रंग दो, पैर में अलता लगा दो। तरुण, अच्छा, और गोड़ रंगे लागो है, और जो है वो अच्छा बोल के वो उसका पैर रंगने लगता है। मीरा, देखले सोनी फूलेक आवार जायत, दुनिया के मधु चाहिए मधु। तो देखी सोनी, ये होता है जात, दुनिया को मधु चाहिए, जहाँ मीठा मिलेगा वहीं जाएगा, ठीक है। ये होता है। पांचवा दृश्य यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। छठा दृश्य हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे। आशा करता हूँ अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और पढ़ाई करते रहिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।